कि SSE की 73,000 प्लस वकेंसी जाने वाली हैं ये 73,000 प्लस वकेंसी आप लोगों की जोलियां भर देंगी तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुती शांदार सी खुशकवरी जिसमें आपके लिए हर किसी के लिए बहुत कुछ है चाहे वो त्यारी करना चाहता है एक मतलब गुरुप B के एकजाम की, C के एकजाम की, पुलिस के एकजाम की, फोज के एकजाम की, किसी भी तरह की अगर ये त्यारी करना चाहता है तो उन सभी के लिए आज एक बहुत बड़ी खुशकवरी लेकर आपके सामने मैं हाजिर हो चुका हूँ जिसमें बहुती मज़ के लिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ, इस चीज को छोड़ दीजिए, कि ये चूट बोल रहे हैं, ये सच बोल रहे हैं, ये क्या है, मैं आपको एक बाद समझाना चाहता हूँ, सरकार अब वकेंसियां दे रही है और आगे भी देगी, और रेलवे की भी कमिन विभागों में, गुरुप C और D के पदों पर होगी भरती, कि 73333 रिक्त पदों पर भरती करेगा करमचरी चेयन अयोग, ठीक है, यहाँ पर करमचरी चेयन अयोग क्या है, SSC है, स्टाफ सेलेक्शन कमिशन है, सबसे पहले तो ये जान लीजिए, कि स्टाफ सेलेक्श की हो, चाहिए, वो गुरुप C की हो, इसी के साथ-साथ MTS वगरा की विकैंसी भी वो फिल करता है, अब इस लोटिस को पढ़ते हैं, यहाँ पर यह कहना क्या चाहता है, यह कह रहा है, करमचरी चेयन अयोग, अपनी भरती कलेंडर 2022 में, 73333 जुबाओं को नोक्री देगा, केंद्र सरकार के विविन भिवागों में, गुरुप C-BD के पदों पर भरती के लिए, अयोग को केंद्रिय मंतरालियों और भिवागों से रिक्तियों का जो विवरा प्राप्त हुआ है, उसके मताबिक, सरवादिक 28825 परद ग्रह मंतराले के अधीन भिविन भिवागों म परंतु मुझे लगता है कि पदों की संख्या तो बढ़ेगी ही, घटेगी तो है नहीं, अब ये कह रहा है, कार्मिक लोग शिकायत और पेंशन मंतराले के अंडर, सक्रेटरी गोतम कुमार की ओर से, SSE के अध्यक्ष और सभी मंतरालियों को 30 सप्तमबर को एक नोटीस मिशन रिक्यूटमेंट मोड में जल्द भरने के सुजाब दिये गए हैं, वावई वाव, ये कह रहा है कि 73,333 वकैंसी तो हैं ही, इसमें ये भी कहा गया है, कि भाई, मिशन मोड के तहत इसको जल्दी से फिल कर दो, इसको छोड़ो मत खाली, इसमें ये भी कहा गया, दिल साथ अवेदन से, दिल्ली पुलिस में MTS के अवेदन शुरू हुए हैं, कंबाइंड हाईट स्केंडरी लेवल एक्जाम 2022 के लिए, पाच नमंबर और सेंटर आम्ड पुलिस फोर्स में, कॉंस्टिवल जीडी और आसाम राइपल में, एस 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 वे राइपल में, अवेदन 10 दिसंबर से शुरू होंगे, 10 दिसंबर से उसके अवेदन शुरू होंगे, इन्होंने ये भी कहा है, S.S.E की नोकरी को यूपी और बिहार के जुवाउं में दोड़ हो गई है, मतलब होड़ हो गई है, होड़ हो गई है, कि भाई, इस जोग को to मैं लूँगा, इसको मैं लूँगा ये मैंने देखा भी है इन्होंने यहाँ पर मोटा-मोटा वरतियों का एक ब्योरा दिया है कि किस विवाग में कितनी-कितनी जो बड़ी-बड़ी वरतियां है उसके बारे में बताया है इन्होंने कहा है कि जीडी में ये लोग 24,600 पद देंगे जीडी मे और इसी के साथ SSC में CGL में कहा रहा है गुरूप B और C में इसमें 20,814 पद देंगे और इसी तरह से दिल्ली पुलिस में दिल्ली पुलिस की अगर बात करते हैं तो ये 64,33 पद बढ़ती करेंगे मल्टी टास्किंग में तिल्ली पुलिस में ही मल्टी टास्किंग में अगर हम बात करते हैं तो ये कितने पद हैं? 480 पद हैं 480 पद MTS में देंगे और उसी के साथ साथ 470 इंस्पेक्टर के पद देंगे और 2960 किसके पद देंगे? अब ये मान कर चलिए अब ये समय है कि यहाँ पर इसके तो 84,000 आने वाले थे न पद कहां गए? दिए मेरी बात को सुनिए इस उलजन में मत उलजिए कि किसके पद कहां गए? बस इस बात को ध्यान रखिए कि हमें ये 24,000 पदों में से एक सीट अपनी पकी करनी है इस बात पर मत उलजिए ये समय नहीं है कुछ खोने का ये समय है उठकर चलने का दोडने का जीत आसिल कर मैं आपको एक बात समझा रहा हूं आज भी मैं बहुत सारे बच्चों से ऐसे मिलता हूं जो सिरफ इसी चीर में उलजिए रह गए इतने पद आने तो ये तो इतना हो गया ये तो ऐसे हो गया वैसे हो गया ऐसा मत करिए मैं बार बार आपको समझा रहा हूं ये गेम अलग ह तो इंगलीज के भै को दूर करूँगा और मैं गेम चलूँगा पूरा